हे गाइस, आपका स्वागत है Dubeyji ki gaadi में और मेरा नाम है अनुराग दुबे। आज मैं लेकर एक कंपैरिजन वीडियो जिसमें एक तरफ तो newly launch Toyota Fortuner Legender है। legender Toyota Fortuner का सबसे हाईएस्ट वेरिएंट है और सबसे प्राइसी वेरिएंट भी है। तो आज हम इसे कंपेयर करने वाले सेगमेंट के दूसरे सबसे महंगे प्रोडक्ट यानी कि MG gloster से। MG gloster अपने फीचर्स और बड़े साइज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा डिमांड क्रिएट करने में सक्सेसफुल रहा है मार्केट में। लेकिन आज देखते हैं कि क्या fortuner का नया वेरिएंट या एक फेसलिफ्ट कहा जा रहा है legender gloster को टारगेट कर सकता है या उसके डोमिनेंस को ख़त्म कर पाएगा, या gloster आज भी एक ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी चॉइस है। इस कंपैरिजन में हमने काफ़ी सारे पैरामीटर्स को कंसिडर किया है, जैसे कि पहला तो प्राइस होगा, दूसरा डायमेंशन, फिर engine, safety, features, after sales and service, मतलब काफ़ी सारे पैरामीटर्स हैं। इसके लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरुआत हम प्राइसेस से करते हैं। प्राइसेस में fortuner का legender variant 37,58,000 ex showroom में आपको मिलता है, तो वहीं पे आपको gloster का सेवी वेरिएंट 35,58,000, मतलब यहाँ पे gloster क्लियरली 2 लाख रुपीस सस्ती है अगर हम उसे legender से कंपेयर करें। इसके बाद हम आते हैं अगले पैरामीटर यानी कि डायमेंशंस में कि क्या legender बड़ी है या gloster. legender fortuner का एक केवल फेसलिफ्ट मिला है, इसलिए legender में आपको डायमेंशंस में कोई चेंज नहीं मिलता। आज भी लेंथ के मामले में gloster ऑलमोस्ट 200 mm लंबी है, विड्थ में भी अराउंड 70 mm ज़्यादा है, हाइट वाइज भी 20 to 30 mm की ज़्यादा है। उसी तरह व्हील बेस भी 200 mm के अराउंड लंबा है। यहाँ तक कि बूट स्पेस में भी gloster को एक मार्जिनल लीड मिलता है। मतलब डायमेंशन एक ऐसा पैरामीटर है जहाँ पे gloster क्लियरली काफ़ी आगे निकल जाती है fortuner legender से। इसके बाद हम आते हैं कि इंजन कौन सा है, क्योंकि ये दोनों गाड़ियाँ काफ़ी बड़ी साइज़ की, इसलिए इनके इंजन स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर हम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो legender में आपको 204 PS का पावर का इंजन मिलता है, वहीं gloster में 215। तो टॉर्क में legender आगे निकलते 500 न्यूटन मीटर, तो gloster 480 पर रह जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर और टॉर्क एक जगह legender आगे, एक जगह gloster आगे, मतलब यहाँ पे कोई क्लियर विनर नहीं है। जब तक legender वेरिएंट नहीं आया था और fortuner का सिंपल इंजन ही आता था, तब तक gloster काफ़ी बड़ा लीड ले लेता था, लेकिन legender के इस ज़्यादा पावरफुल इंजन की वजह से वो लीड gloster गवा दिया। लेकिन एक चीज़ है, अगर हम उनके ड्राइव टाइप्स को देखें तो legender आपको केवल 2 व्हील ड्राइव में मिलता है, जबकि gloster में आपको 4 व्हील ड्राइव का ऑप्शन मिलता है। इसलिए इंजन कंपैरिजन में ज़्यादा टॉर्क होने के बाद भी मुकाबला को हम थोड़ा सा gloster की तरफ डिक्लाइन करते हैं उसके 4 व्हील ड्राइव ऑप्शन की वजह से, क्योंकि आप इस ज़्यादा ऑफ रोड कैपेबल प्रोडक्ट को आप यूज़ कर पाएंगे एज़ कम्पेयर टू legender, जिसको आप उतना ज़्यादा ऑफ रोडिंग के लिए यूज़ नहीं कर पाएंगे।
इसके बाद हम चलते हैं कि सेफ्टी फीचर्स कौन कौन से मिलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को देखा है तो एक लाइक तो बनता है, और अगर आप इसी तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए हम सेफ्टी फीचर्स की बात करते हैं। तो legender में आपको 7 एयरबैग्स मिलता है, तो gloster में 6 ही एयरबैग्स मिलते हैं। legender में आपको ABS with EBD gloster में भी मिलता है। Stability control, brake assist, hill assist, 360 degree camera, ये हर एक प्रोडक्ट में मिलता है। अगर हम स्पेशल फीचर्स की बात करें तो वहाँ पे legender थोड़ा सा पीछे रह जाता है, जबकि gloster में आपको ऑटोमेटिक इमरजेंसी ब्रेकिंग और लेन डिपार्चर वार्निंग भी मिलता है। अब ऑटोमेटिक इमरजेंसी ब्रेकिंग कभी कभी फेल हो जाता है, फिर भी एक अच्छा सेफ्टी फीचर है। अगर हम आगे चलते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपने अराउंड 40 लाख से ऊपर अमाउंट स्पेंड किया है, तो आपके लिए कंफर्ट एंड कन्वीनियंस भी बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। अगर हम इन दोनों के कॉमन फीचर्स की बात करें तो दोनों में आपको टच स्क्रीन ऑडियो सिस्टम मिलता है। legender में आपको 8 इंच का, तो gloster हमेशा की तरह जिस तरह से MG बड़े बड़े स्क्रीन्स देता है, यहाँ भी 12.3 इंच का टच स्क्रीन देता है। दोनों गाड़ियों में आपको वेंटिलेटेड सीट्स मिलते हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, इवन कनेक्टेड कार भी दोनों गाड़ियों में मिल गया, साथ में आपको क्रूज कंट्रोल भी मिलता है। मतलब फॉर्च्यूनर में जो फीचर्स की कमी थी उसे काफ़ी हद तक कवर करने की कोशिश की गई है legender में, लेकिन उसके बाद भी gloster में आज भी ज़्यादा फीचर्स है। पहला तो जो सबसे बड़ा मिस हमेशा से रहता है, यानी कि सनरूफ नहीं है। gloster में आपको एक पैनोरामिक सनरूफ मिलता है, साथ ही में आपको मसाज सीट्स भी मिलते हैं जो लॉन्ग ड्राइव के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। तो ये तो हुआ कंफर्ट एंड कन्वीनियंस की बात। मतलब अगर अभी तक देखें तो हर एक पैरामीटर पे gloster आगे निकलता आया है। आखिरी जो पैरामीटर आता है वो होता है after sales and service. तो यहाँ पे fortuner के सबसे ज़्यादा सेल होने का एक मेजर रीज़न यही स्लाइड रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं कि Toyota is equal to reliability. तो fortuner में आपको 3 ईयर या 1 लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है, वही सेम वारंटी आपको gloster में ही मिलती है। लेकिन टोयोटा का जो सर्विस नेटवर्क वो काफ़ी बड़ा है अगर हम MG के सर्विस नेटवर्क से कंपेयर करते हैं। साथ ही में दोनों का सर्विस नेटवर्क प्रीमियम तो है, ऐसा कोई मेजर क्राइसिस अभी तक नहीं निकल के आया है। तो आफ्टर सेल्स एंड सर्विस में तो हम fortuner को ज़रूर लीड देते हैं उसके बड़े सर्विस नेटवर्क की वजह से। तो ये तो हुए अभी तक के सारे पैरामीटर्स। अगर हमने एक ओवरऑल कंपैरिजन निकालें तो एज अ प्रोडक्ट आज भी gloster एक ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, क्योंकि वो 2 लाख सस्ता है, ज़्यादा बड़ा है, 4 व्हील ड्राइव ऑप्शन प्रोवाइड करता है, ज़्यादा फीचर्स देता है और सेफ्टी फीचर्स भी ज़्यादा देता है। लेकिन legender में आपको ये चीज़ मिलता है कि आपको यहाँ पे एक ज़्यादा बेहतर रीसेल मिलता है, साथ ही में आपको एक ज़्यादा बड़ा सर्विस एरिया का नेटवर्क मिलता है।
मतलब दोनों गाड़ियों के कुछ ना कुछ फीचर्स हैं, कुछ ना कुछ लॉसेस हैं। अगर आप सिटी में रहते हैं या आपके आसपास में MG का सर्विस सेंटर अवेलेबल है तो आज भी gloster legender से एक ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है। तो वहीं पे अगर आपको चाइनीज़ ब्रांड्स को प्रेफर नहीं करना है तो fortuner एक काफ़ी अच्छी चॉइस बन के आती है। साथ ही में आपको fortuner में ज़्यादा अच्छा सर्विस नेटवर्क भी मिलता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आप इसी तरह के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।